सभी सम्मानीय साथियों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, जब हम किसी सामाजिक ऑर्गेनाइजेशन या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कार्य करते हैं या फिर ऐसे क्षेत्र में कार्य करते हैं जहां हमको लोगों से बातचीत करनी पड़ती है, लोगों को मोटिवेट करना पड़ता है या लोगों को अपने उद्देश्य को समझाना पड़ता है, उस स्थिति में कुछ जो कार्यकर्ता होता है उसके पास कुछ विशेष दक्षता की आवश्यकता पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, एक बेहतर मोटीवेटर यानी एक बेहतर प्रेरक होना उसको अनिवार्य है, जिससे वो, वो अपनी बातों को आसानी से और अपने उद्देश्यों को आसानी से लोगों को बता सके, लोगों को समझा सके। जी हाँ मित्रों, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो यही है कि हम एक बेहतर मोटीवेटर यानी हम एक बेहतर प्रेरक कैसे बने। तो मित्रों, आज का टॉपिक हमारा यही है। तो मित्रों, यदि अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इस तरीके की जानकारियाँ अपने चैनल पर लाते रहते हैं। दोस्तों, मैं हूं दशरथ agariya और आप देख रहे हैं अगरिया समाज संगठन भारत के यूट्यूब चैनल को। मित्रों, यदि वीडियो अच्छी लगती है तो आप लाइक करिएगा और यदि कोई सुझाव आप हमें देना चाहते हैं तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप अपनी जानकारियाँ दे सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी चीज़ें, हमारा फेसबुक पेज और हमारा कुटुंब ग्रुप का लिंक, हमारा वेबसाइट और हमारे मोबाइल ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां से आप इनकी जानकारियाँ ले सकते हैं, इनके बारे में पढ़ सकते हैं। तो मित्रों, चलिए मैं अपने आवश्यक जो आज हमारा मुद्दा है आज उस पर हम बात करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है कि एक बेहतर मोटीवेटर यानी एक बेहतर प्रेरक कैसे बने, तो मित्रों चलिए मैं अपनी बातों को रखता हूं और उम्मीद है कि आपको जानकारियां अच्छी लगेगी। तो मित्रों चलिए मैं शुरू करता हूं। दोस्तों, एक बेहतर बेहतर मोटीवेटर यानी बेहतर प्रेरक बनने के लिए आपको समस्याओं की जड़ में जाने की आदत बनानी होगी। मित्रों, एक बेहतर मोटीवेटर जो एक बेहतर प्रेरक होता है, उसको जो भी टॉपिक होता है, जो भी समस्या होती है, उस टॉपिक के जड़ तक जाना उसके लिए अनिवार्य होता है, उसको समझना अनिवार्य होता है, जिससे वो उसी के अनुरूप उस समस्या का निदान या उस बातों का निदान वो सामने वाले को बता सके। तो मित्रों, पहला जो टॉपिक है इसमें वो है समस्याओं की जड़ तक जाना। ठीक है मित्रों, अब इसके बाद जो दूसरा इसमें बिंदु हमने रखा है कि आपको अपनी भाषा में सुधार करना होगा। मित्रों, दूसरा बिंदु भाषा में सुधार। एक एक बेहतर मोटीवेटर को बात करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखना रखना है कि उसकी भाषा शैली सरल होनी चाहिए और बेहतर, मधुर और रोचक होना चाहिए। उसके कथन में ऐसा कोई शब्द का प्रयोग ना हो जो वातावरण को प्रदूषित करता हो, जो वातावरण के अनुकूल ना हो। तो इससे क्या है, उसका जो प्रभाव होता है ज़्यादा पड़ता है और लोग उसको बेहतर समझ पाते हैं और वो बेहतर तरीके से सामने वाले को प्रेरित कर सकता है। ठीक है मित्रों, तो जो अब हमारा तीसरा बिंदु है वो है कि एक सफल मोटीवेटर बनने के लिए लोगों का ध्यान आपको अपनी तरफ आकर्षित करते आना चाहिए। ये सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है मित्रों, क्योंकि एक जो सफल प्रेरक होता है उसके पास ये गुण होना चाहिए कि वो सामने वाले जिसको वो प्रेरित कर रहा है, जिसको वो अपने उद्देश्यों की जानकारी दे रहा है, उसके पास ये स्किल, ये दक्षता होनी चाहिए कि वह लोगों को, लोगों का ध्यान किस तरीके से अपनी ओर आकर्षित करे। मित्रों, जब वो लास्ट में या शुरू से लास्ट तक जो बातों को बोलता है, उसके बाद लास्ट में उसको बोलते समय सारी बातों को जो ऊपर से नीचे तक, जो शुरू से अंत तक जो बात उस वो कहा है, उस बात को पुनः संक्षिप्त में दोहराना अनिवार्य होता है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि लोगों का ध्यान आकर्षित करते आपकी तरफ आना आना चाहिए। ठीक है मित्रों, और सकारात्मक ऊर्जा, नेक्स्ट पॉइंट, सकारात्मक ऊर्जा। जो सकारात्मक ऊर्जा के साथ अपनी बातों को रखना चाहिए। जब हम किसी को प्रेरित कर रहे होते हैं, जब किसी को हम बता रहे होते हैं, तो हमको ये समझ के ए, सामने वाले से बात करना चाहिए कि जो भी है इसके बारे में मैं जानता हूँ और पूर्ण रूपेण जानता हूँ और मैं सही तरीके से इस बात को समझा सकता हूँ। तो मित्रों, इस तरीके का विचारधारा लेकर आप एक बेहतर मोटीवेटर यानी एक बेहतर प्रेरक बन सकते हैं। ठीक है मित्रों, अब नेक्स्ट पॉइंट जो है कि अपने विचारों को रखते समय, किसी भी किसी विचारों को रखते समय कोई बेहतर स्टोरी का प्रदर्शन या बेहतर कहानी का प्रदर्शन, जब आप किसी को प्रेरित करते हैं तो उसी के संबंध में उसी को जोड़ते हुए उससे मिलती जुलती हुई कोई स्टोरी या कोई कहानी के माध्यम से आप उसको प्रेरित करें, जिससे कि उसके अंदर एक मोटिवेशन जागृत हो और आप एक बेहतर मोटीवेटर की भूमिका निभा सकें। तो मित्रों, इस तरीके से आप एक बेहतर प्रेरक बन सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कोई सुझाव यदि आप हमें देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप हमें अपना सुझाव दे सकते हैं। तो आज के लिए धन्यवाद मित्रों। जय हिंद, वंदे मातरम।